दोस्तो चलिए आज अपनी ग्रीक माइथोलोजी सीरीज में एक ऐसे गौड को डिसकस करें जो अपने कामों से ज़्यादा अपने जनम के इवन्ट के लिए फेमस हुआ जिसका नाम है डायोनाईसिस दा लॉर्ड अफ वाइन तो चलिए बिना कोई देर किये लेट्स गैट स् जिसे नदी में नहाते हुए देखकर जिउस उसकी ब्यूटी का दिवाना हो गया और उसे अपना बनाने के लिए जिउस हर पॉसिबल कोशिश करने लगा आखिरकार सैमली भी जिउस के प्यार में पढ़ गई वो ये तो जानती थी कि जिउस कोई डिवाइन एंटिटी है पर ये नहीं जानती थी कि जिउस लॉर्ड अफ यूनिवर्स दा सुप्रीम गॉड है जिउस का ये अफियर उसकी फेथफुल वाइफ हेरा से जादा दिन तक छुपा ना रह सका हेरा को जब सैमली के बारे में पता चला तो उसने जिउस और सैमली के इस रिष्टे को आने को कहे क्योंकि वो अच्छी तरह जानती थी कि एक मॉर्टल नेक्र आई से किसी भी गौड को उसकी फुल ग्लोरी के साथ नहीं देख सकती थी अगर कोई भी ऐसा करता तो उसे सीधे मौत के मूं में जाना पड़ता सैमली ने हेरा की बातों को मान कर जिउस को अपनी प महसूस किया जो जिउस का ही बेटा डायोनाइसिस था जो कि अपनी मदर की डेथ के कारण हाव बॉन रह गया जिउस ने डायोनाइसिस का पूरी तरह से जनम करवाने के लिए उसे अपनी जांग में रख लिया ताकि जब वो पूरी तरह से डवलप हो जाए तो एक सही समय पर उसका दोबारा जनम हो सके कुछ समय बाद डायोनाइसिस का जिउस की जांग से जनम हो गया पर हेरा अपनी सौतन सैमली के बच्चे डायोनाइसिस को जिंदा नहीं देख पा रही थी इसलिए उसने टाइटन को भेज कर डायोनाइसिस के टुकडे करवा दिये पर रिया ने डाइनाइसिश को एक बार फिर life से भर दिया और दोबारा ऐसा होने से रोकने के लिए जिसमने माॉटेन नेिप को डाइनोज सीग कि प्रोटेक्शन में लगा दिया हेररा एक बार Dionysus को जिन्दा देखकर अंदर ही अंदर घुट रही थी उसने एक बार फिर Dionysus को मारने के लिए उसे पागल कर दिया जिस कारण Dionysus पागलों की तरह पूरी दुनिया का टूर करने लगा उसने पूरी दुनिया में अपने कल्स डवलेप किये और लोगों के साथ सब्सक्राइब की तरह दिखाया जाता है जिसने अपने एक हाथ में पाइन कोन कैप की एक स्टेक और दूसरे हाथ में ग्रेप से बनी वाइन का कप पकड़ कर रखा है जो हमेशा भरावा होता है God of wine होने के कारण Dionysus को कई बार Greek Gods का party animal भी कहा जाता है जो हमेशा ही wine के नशे में होता है Dionysus के party animal होने के कारण उसके बहुत सी females के साथ relations भी थे बट उसकी faithful wife का title Arry Adne को जाता है Arry Adne वही mortal woman थी जिसे Theseus Dionysus के कहने पर island पर छोड़ कर चला गया था Theseus के चोडने के बाद Arry Adne उस island पर दुखी पड़ी रही तभी goddess of love Aphrodite ने Arry Adne को बताया कि जल्दी ही उसकी जिंदगी में एक ऐसा god आएगा जो उसका true love होगा जब Dionysus ने Arry Adne को देखा तो वह उसकी beauty का दिवाना हो गया और दोनों ने एक दूसरे को accept करके शादी कर ली दोनों के इस शादी से तीन बच्चे होए इनी Pion, Staphylus और Thos Underworld तक जाने की हिम्मत सिर्फ Orpheus ने ही नहीं की बलकि Dionysus ने भी की वो भी अपनी मरे हुई मा सैमली को लेने Underworld पहुँच गया Orpheus तो अपनी wife Euridize को नहीं ला पाया बर Dionysus God of Death Thanatos का सामना कर अपनी मा सैमली को वापिस ले आया और उसे मौट Olympus ले गया Vine God Dionysus के बारे में एक किसा और मशूर है जिसके मताबिक अपने World Tour के दोरान Dionysus के मुलाकात कुछ पायरेट्स कुंडों से हुई जिन्होंने Dionysus को अमीर रईस जादा समझ कर गिटनैप कर लिया ताकि वो उसके पेरेंट्स से बदले में भारी भरकम रकम मांग सके पर वो अंजान पायरेट्स नहीं जानते थे कि उन्होंने एक God को कैप्चर कर लिया है उन्होंने जैसे ही उसे बांधने की कोशिश की Dionysus अपनी God फॉर्म में आकर सभी को पानी में फेंक दिया जिससे वो सभी डॉल्फिन्स बन गए Dionysus, Quardus, Demeter की तरह हमेशा ही mankind के लिए soft, gentle behavior रखते थे जिस कारण ancient Greeks के बहुत से लोग उन्हें worship किया करते थे Dionysus के सम्मान के तौर पर हर साल spring season में एक harvest festival celebrate किया जाता था जिसका अंत Greek place और शाही दावत के साथ होता था फेस्टिवल में शामिल होने वाले सभी writers, actors, spectators, dynosis के secret servants के रूपे सेवा देते थे तो दोस्तों ये था Dionysus the god of wine जिसे हेरा ने मारने की तो बहुत बार कोशिश की पर उसके luck ने उसे हर बार एक new life gift की अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही मिलते है अपने next वीडियो पर and please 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 subscribe my channel ताकि हम एक wonderful community develop कर सके तब तक के लिए goodbye मिलते हैं अपने next वीडियो में